हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं HUKAM SINGH अपने YouTube channel target achievers zone में आपका स्वागत करता हूं। अपने INDIAN GEOGRAPHY की सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करते हुए आज हम लेक्चर 18 पढ़ेंगे, जिसमें हम INDIAN ISLANDS का पार्ट 2 देखेंगे। जैसा कि आपको पता होगा, हम इसका पार्ट 1 पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं। दोस्तों, मैं इस चैनल पर आपको कंप्लीट ज्योग्राफी कराने वाला हूं एक प्रॉपर सीक्वेंस में, तो आप इसका फ़ायदा उठाइए और इसको रेगुलरली फॉलो कीजिए। देखिए, ये जो सीरीज है ये आपके लिए UPSC तक कवर करेगी, उसके बाद SSC, RAILWAY या फिर कोई भी BANKING एग्जाम हो, DSSSB का एग्ज़ाम, कोई STATE POLICE एग्ज़ाम हो, इवन कोई भी स्टेट PCS एग्ज़ाम हो, हर किसी में आपको फ़ायदा देगी। तो आप इसका लाभ उठाते हुए इसको रेगुलरली फॉलो करते रहिए। देखिए, जो हमारे इंडियन कोस्टल स्टेट्स हैं उनके वेस्ट कोस्ट से लेके ईस्ट कोस्ट तक ऐसे आगे बढ़ते हुए जो ब्रह्मपुत्रा में माजुली आइलैंड है वहाँ तक हम इनको कवर करेंगे। तो इसी सीक्वेंस में हम सबसे पहले दीव आइलैंड को डिस्कस करते हैं। देखिए, दीव आइलैंड की कुछ लोकेशंस के बारे में आपको पता होना चाहिए। ये वाला जो रीजन है ये हमारी कोकोनट ट्री की बेल्ट मानी जाती है। इसके बाद ये वाला हमारा एग्रीकल्चर एरिया और रिजर्व फॉरेस्ट मिलेंगे यहाँ पे। यहाँ आपका दीव एयरपोर्ट मिलेगा। ये जो सेंटर में है ये इंडस्ट्रियल जोन है। यहाँ पे आपको दो फेमस बर्ड सेंचुरीज मिलेंगी और यहाँ के कुछ फेमस बीचेज हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। सबसे फेमस बीच है यहाँ का नगोआ बीच, ठीक है। उसके बाद कुछ, कुछ अदर बीचेज की बात करें तो चक्रतीर्थ बीच, जालंधर बीच, उसके बाद मांडवी बीच जिसको हम घोघला बीच के नाम से भी जानते हैं। देखिए, जो ये आइलैंड है ये कठियावाड़ के साउथ कोस्ट पर लोकेटेड है। जो दीव है ये वेस्टर्न कोस्ट पर लोकेटेड है। जो हमारी गल्फ ऑफ कैम्बे है जो कि गुजरात के जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट से लगे हुए है, उसी के वेस्ट कोस्ट पर ये लोकेटेड है, ठीक है। जो हमारा गुजरात कोस्ट है उससे ये टाइडल क्रीक से सेपरेटेड है। देखिए, मैं क्रीक के बारे में आपको पहले बता चुका हूँ। जो हमारा, अ, मेन सी होता है उससे एक स्मॉल वाटर स्ट्रिप अलग निकल आती है, तो इस वाले रीजन को हम बोलते हैं क्रीक, ठीक है। इसके कुछ फेमस एग्जांपल्स आप देख सकते हैं, महाराष्ट्र का थाने क्रीक और पनवेल क्रीक, ठीक है। यहाँ आपको लाइमस्टोन क्लिफ्स मिलेंगी, रॉकी कोव्स मिलेंगे, सैंडी बीचेज मिलेंगे, जिनमें सबसे फेमस है नगोआ बीच, ठीक है। जो ये दीव आइलैंड है यहाँ पे एक फेमस हिस्टोरिकल दीव फोर्ट मिलेगा जो कि पुर्तगालियों के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। नगोआ बीच यहाँ का सबसे फेमस बीच है। और यहाँ के कुछ अदर बीचेज की बात करें तो घोघला बीच जिसको मांडवी बीच के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसके बाद हम मुंबई के ऑफ कोस्ट पे जो भी आइलैंड्स हैं हम उनको देख लेते हैं। सबसे पहले है बचर आइलैंड। देखिए, मैं पहले चाहता हूं कि आपको बचर आइलैंड की लोकेशन क्लियर करा दूं। तो ये हमारा मुंबई का मैप है, इसमें ये अरेबियन सी में ये है हमारा बचर आइलैंड और इसी के राइट साइड में लोकेटेड है एडि-, एलिफेंटा आइलैंड्स। इसको हम इसी लेक्चर में देखने वाले हैं। तो पहले हम बचर आइलैंड को देख लेते हैं। देखिए, अगर हम मुंबई की बात कर रहे हैं तो मुंबई में जो भी मेन मेन लोकेशन है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, ये यहाँ आपको मिलेगा जुहू बीच। उसके बाद सेंटा क्रूज में जो टर्मिनल 1 है डोमेस्टिक एयरपोर्ट मुंबई का वो है। इसके बाद छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट यहाँ है अंधेरी की लोकेशन में, उसके बाद ये बांद्रा है और ये वर्ली है, और इन्हीं दोनों को कनेक्ट करते हुए एक Bandra Worli sea link sea bridge बनाया गया है, जो कि सी से होते हुए एक ब्रिज के माध्यम से जोड़ा गया है। ठीक है, तो आप इसको भी याद रखिए। इसके बाद ये वाला रीजन हमारा मैरिन ड्राइव है और आपने पढ़ा होगा कोलाबा पॉइंट मुंबई में है, तो ये वाला पॉइंट कोलाबा है। इसके बाद आपको मझगांव डॉकयार्ड मिलेगी यहाँ। इसके बाद कुछ फेमस प्लेसेस की बात करें तो यहाँ पे आपको वडाला, दादर, कुरला, पोवई, गोवंडी, चैम्बूर ये सब मिलेंगे। ठीक है, तो देखिए हम बचर आइलैंड को डिस्कस करते हैं। तो जो बचर आइलैंड है इसको जवाहर द्वीप के नाम से भी जाना जाता है, जो कि मुंबई के ऑफ कोस्ट पर लोकेटेड है। यहाँ पे एक ऑयल टर्मिनल है जो कि पोर्ट अथॉरिटीज़ के द्वारा ऑन किया जाता है। यहाँ पे ऑयल टैंकर्स को ऑफलोड किया जाता है और इन कंटेनर्स को इस आइलैंड इस आइलैंड पे स्टोर करके फिर यहाँ से उनको पाइपलाइन के माध्यम से वडाला में भेजा जाता है, जहाँ पे इनको रिफाइन किया जाता है। तो इस लिहाजे से हम कह सकते हैं कि ये जो सिटी है ये बहुत किसी भी मिसहैपनिंग से बहुत सेफ़ है। ये जो एरिया है ये बहुत ही रेस्ट्रिक्टेड एरिया है, ठीक है, जो कि बहुत ज़्यादा डेंस वेजिटेशन आपको यहाँ देखने को मिलेगी। यहाँ इस आइलैंड के बिल्कुल सेंटर पे आपको हिलोक्स मिलेंगे। हिलोक्स दो तो स्मॉल हिल्स होती हैं, उन्हीं को हिलोक्स बोलते हैं। अगर इसकी लोकेशन की बात करें तो गेटवे ऑफ इंडिया से लगभग 8.25 किलोमीटर की ये दूरी पर लोकेटेड है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं हम एलिफेंटा आइलैंड, जो कि मैं आपको पहले दिखा चुका हूं मैप में, आगे भी दिखा दूंगा। एलिफेंटा आइलैंड, इसी को हम घारापुरी आइलैंड के नाम से भी जानते हैं, जो कि मुंबई हार्बर में लोकेटेड है। यहीं पे आपको एलिफेंटा केव्स, एलिफेंटा की गुफाएं मिलेंगी, जो कि चट्टानों को काटकर बनाई गई हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं ये बचर आइलैंड था और ये है हमारा एलिफेंटा आइलैंड, इसी को हम घारापुरी आइलैंड के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इसके बाद देखते हैं हम मुंबई के ही ऑफ कोस्ट पर ऑयस्टर रॉक। देखिए जो ऑयस्टर रॉक है ये भी मुंबई हार्बर में लोकेटेड है, जो कि इंडियन नेवी के द्वारा इसको फोर्टिफाई बनाया गया है और इन्हीं के द्वारा इसको ऑन किया जाता है। तो आप इसकी लोकेशन देख सकते हैं, ये है हमारा कोलाबा के पास में ऑयस्टर रॉक। ठीक है, इसके बाद हम आगे बढ़ते हुए तमिलनाडु के ऑफ कोस्ट पे पम्बन आइलैंड को देखते हैं। देखिए जो ये है हमारा पम्बन आइलैंड, जिसको रामेश्वरम आइलैंड के नाम से भी जानते हैं। इसका जो लास्ट पॉइंट है वो है धनुषकोडी, जो कि हमारा मन्नार आइलैंड है उसको जोड़ता है एडम ब्रिज के माध्यम से। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। इस मैप के माध्यम से भी आप देख सकते हैं, ये है हमारा रामेश्वरम, इसका लास्ट पॉइंट धनुषकोडी, जो कि मन्नार आइलैंड को एडम ब्रिज के माध्यम से जोड़ता है। दोस्तों आप आपको इनकी लोकेशन पता होनी चाहिए। ये हमारी पाक बे और ये गल्फ ऑफ मन्नार, ये एडम ब्रिज और पाक स्ट्रेट से जोड़ते हुए। तो ये दोस्तों UPSC में एक बार क्वेश्चन आ चुका है पाक बे, पाक स्ट्रेट और गल्फ ऑफ मन्नार की अरेंजमेंट के ऊपर, तो आपको ये क्लियर होना चाहिए। बाकी मैं आगे आने वाले लेक्चर्स में अलग से इसके ऊपर आपके लिए लेक्चर बनाऊंगा। ठीक है, देखिए जो ये पंबन आइलैंड है, ये गल्फ ऑफ मन्नार में इंडिया और श्रीलंका के बीच में लोकेटेड है, जो कि तमिलनाडु के रामनाथपुरम डिस्ट्रिक्ट के अंडर आता है। इसको रामेश्वरम आइलैंड के नाम से भी जाना जाता है। ये इसके जो मोस्ट ऑफ the islands हैं वो वाइट सैंड से ढके हुए हैं, ठीक है। जो ये चेन है किस किस की, Pamban island, shoals of Adam bridge और मन्नार आइलैंड ऑफ श्रीलंका, इनको सेपरेट करता है Palk Bay and Palk Strait से in the north east and Gulf of Mannar से इन the south west, जो कि मैं आपको इनकी लोकेशन दिखाई चुका हूँ। जो पंबन आइलैंड है ये लगभग 30 किलोमीटर चौड़ा है, जो कि जो पंबन आइलैंड की टाउनशिप है उसके वेस्ट में लोकेटेड है और जो धनुषकोडी है उसके साउथ ईस्ट में लोकेटेड है। I hope आपको क्लियर है। इसके बाद देखते हैं हम आंध्र प्रदेश के ऑफ कोस्ट पे श्रीलंका सॉरी श्रीहरिकोटा आइलैंड, ठीक है। देखिए ये आंध्र प्रदेश का मेन कोस्ट है, इससे लगभग 10 किलोमीटर की दूरी पे ये हमारा श्रीहरिकोटा का आइलैंड लोकेटेड है। यहाँ पे जो हमारे इसरो का लॉन्चिंग पैड है जिसको सतीश धवन, अ, स्पेस सेंटर बोलते हैं, तो देखिए यहाँ पे इसी में आपको टेक्निकल एरिया मिलेगा। उसके बाद एक्सप्लोसिव की स्टोरेज होती है, इसके बाद यहाँ साउंडिंग, अ, रॉकेट पैड है, इसके बाद पीएसएलवी पैड है जिसको पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल बोलते हैं, इसके बाद एसएलवी है सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल पैड, ठीक है। देखिए जो श्रीहरिकोटा है ये एक बैरियर की तरह काम करता है आंध्र प्रदेश कोस्ट में। बैरियर की तरह क्यों? क्योंकि इसकी जो लोकेशन है वो आंध्र प्रदेश के कोस्ट पे पुलिकट लेक और बे ऑफ बंगाल के बीच में ये लोकेटेड है, ठीक है। यहाँ पे जो हमारे इसरो का है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का एक सैटेलाइट लॉन्चिंग पैड है, जहाँ से बहुत सारे मल्टी स्टेज रॉकेट्स और सैटेलाइट लॉन्च किए जाते हैं, जैसे कि satellite launch vehicle, polar satellite launch vehicle यानी PSLV and geosynchronous satellite satellite launch vehicle यानी जीएसएलवी। जो श्रीहरिकोटा है मैंने आपको बता ही दिया, सेपरेट करता है पुलिकट लेक और बे ऑफ बंगाल को, ठीक है। इसके बाद देखते हैं हम new Moore island. New Moore island दोस्तों जो गंगा ब्रह्मपुत्रा का डेल्टा है वहाँ पर लोकेटेड है। ये इंडिया और बांग्लादेश में, बांग्लादेश के बीच में एक डिस्प्यूट का कारण है। दोनों इस पर अपना हक जताते हैं, क्योंकि हालाँकि ये अनइनहेबिटेड है, यहाँ पे कोई बसावट नहीं है और ना ही यहाँ पे कोई, अ, इनके स्टेशंस हैं, बट इसको किस लिहाजे से इम्पोर्टेंट समझा जाता है, किस लिहाजे से डिस्प्यूट है, क्योंकि यहाँ पे ये स्पेकुलेशन है, यह परिकल्पना है कि यहाँ बहुत सारे ऑयल एंड नेचुरल गैस के भंडार हैं, ठीक है। तो मैं अगली स्लाइड, इस स्लाइड के माध्यम से आपको समझा देता हूँ। देखिए ये अनइनहेबिटेड है, यहाँ पे कोई बसावट नहीं है। ये सैंड बार लैंडफॉर्म्स का बना हुआ है जो कि बे ऑफ बंगाल में गंगा ब्रह्मपुत्रा के डेल्टा के रीजन में लोकेटेड है। ये इसकी जो इमरजेंस हुई वो 1970 में एक भोला साइक्लोन आया था, उसकी वजह से इसकी इमरजेंस हुई। यहाँ ये अनइनहेबिटेड है, फिर भी ये एक यहाँ पे कोई सेटलमेंट नहीं है, फिर भी एक डिस्प्यूट का कारण है, क्योंकि ये यहाँ पे ऑयल एंड नेचुरल गैस के भंडार की परिकल्पना की जाती है, ठीक है। ये जो सॉवरेंटी है अपना अपना इसको हक जताने की, वो रेड क्लिफ अवार्ड मेथोडोलॉजी के तहत जो हमारी मैरीटाइम बाउंड्री डिक्लेयर की गई थी वो भी इसका एक कारण है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं हम मजली आइलैंड, जो कि ब्रह्मपुत्रा रिवर में लोकेटेड है। देखिए दोस्तों, इसकी जो फॉर्मेशन हुई है वो अर्थक्वेक्स की वजह से ब्रह्मपुत्रा रिवर और उसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज, जैसे कि मोस्ट फेमस देखें तो लोहित, उनके द्वारा कोर्स बदलने से, अपने रास्ते बदलने से इसकी फॉर्मेशन हुई है। पहले ये एक लैंड मास, एक पीस ऑफ लैंड हुआ करता था। I hope आपको क्लियर है, तो आप मैं इस स्लाइड के माध्यम से आपको समझा देता हूँ। देखिए जो इसकी फॉर्मेशन हुई है ये ड्यू टू कोर्स चेंजेज, किस किस की वजह से, ब्रह्मपुत्रा और इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं मेनली लोहित रिवर, इनके रास्ते बदलने से हुई है। ये पहले एक पीस ऑफ लैंड था जो कि ब्रह्मपुत्रा रिवर और बूढ़ी दिहांग रिवर के बीच में था, but due to earthquakes medieval time में इसके जो ये नदियां हैं इनके द्वारा रास्ते बदले गए, कोर्स बदले गए, जिसकी वजह से इसकी फॉर्मेशन हुई है, जो कि मैं आपको पहले बता भी चुका हूँ। जो माजुली आइलैंड है ये असमीज के द्वारा नियो वैष्णव कल्चर के माध्यम से ये बहुत ही फेमस है। ये एक वेटलैंड साइट भी है और यहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी है वो बहुत ज़्यादा जैव विविधता यहाँ पाई जाती है और यहाँ पे बहुत सारे आपको रेयर एंड एंडेंजर्ड स्पीसीज मिलेंगी और कुछ माइग्रेटरी बर्ड्स यहाँ हर साल आते हैं, जिनमें हम देख सकते हैं कुछ famous greater adjutant stork, pelican, Siberian crane and whistling teal, ठीक है। इसके बाद कुछ और आइलैंड्स की बात कर लेते हैं, जैसे कि जो हमारा उड़ीसा के कोस्ट पे व्हीलर आइलैंड, जिसको अभी नाम चेंज कर दिया गया है अबुल कलाम आइलैंड, ये लोकेटेड है, जहाँ पे हमारी मिसाइल टेस्टिंग साइट है, ठीक है। पहले एक इंग्लिश कमांडेंट लेफ्टिनेंट थे व्हीलर जी, उनके नाम पे इसका नाम रखा गया है। इसके बाद देखते हैं हम सागर आइलैंड, जो कि गंगा डेल्टा पे बे ऑफ बंगाल में लोकेटेड है। ये एक हिंदू पिलग्रिम साइट भी है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं हम हॉलीडे आइलैंड, ये वेस्ट बंगाल में और वेस्ट बंगाल और जो सुंदरबन रीजन है उसका कुछ पार्ट में लोकेटेड है, जो कि माल्टा रिवर पे लोकेटेड है। इसको एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डेजिग्नेट किया गया है। इसके बाद देखते हैं हम फुमडीज, जिसको फ्लोटिंग आइलैंड भी बोलते हैं, ठीक है। ये जो हमारा मणिपुर स्टेट है वहाँ पे लोकेटेड है। जो कीबुल लामजाओ नेशनल पार्क है, वर्ल्ड का ओनली फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, उसी के अंडर आता है। यहाँ पे आपको फेमस एल्स डियर और संघाई देखने को मिलेंगे। इसके बाद देखते हैं मुनरो आइलैंड। मुनरो आइलैंड है ये जो एक आइलैंड ग्रुप है, ये जो हमारी अष्टमुडी लेक और कल्लड रिवर है, इनके कॉन्फ्लुएंस, इनके मिलन स्थल पे लोकेटेड है, जो कि केरला के कोल्लम डिस्ट्रिक्ट में है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे बहुत सारे स्मॉल आठ स्मॉल आइलेट्स मिलेंगे। अगर इसके एरिया की बात करें तो लगभग तेरह पॉइंट चार स्क्वायर किलोमीटर है। ठीक है, आप देख सकते हैं ये सागर आइलैंड की लोकेशन है जो कि गंगा ब्रह्मपुत्रा डेल्टा पे लोकेटेड है। तो इस तरीके से दोस्तों ये लेक्चर कंप्लीट होता है। मैं आशा करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा, आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हुए होंगे। अगर आपको पसंद आया है तो आप मेरे YouTube channel target achievers zone को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, have a great day.